नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, मानव क्लोन। सोचकर देखिए, अगर कोई इंसान दुर्घटनावश अपना हाथ खो देता है और उस हाथ को वो लैब में ऐसे का ऐसा तैयार कर पाए। आप यहाँ पर आए हैं, दिल्ली में रह रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं और आपका ही जैसा दिखने वाला एक क्लोन वहाँ आपके गांव में आपके पेरेंट्स के साथ रह रहा हो, कितना अच्छा लगता है सुनने में। क्या ऐसा पॉसिबल है? हाँ, ऐसा पॉसिबल है। क्लोनिंग के माध्यम से हम यह कर सकते हैं, पर हम मानव का क्लोन क्यों नहीं बना रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है वह सब हम देखेंगे और क्लोनिंग कैसे की जाती है, क्या इसकी प्रक्रिया है, वो हम यहाँ पर जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि हम वैश्विक स्तर पर मानव का क्लोन नहीं बना रहे हैं, परंतु हमने वर्ष 1996 में एक वैज्ञानिक थे स्कॉटलैंड के, जिनका नाम था इयन विलमेट। इन्होंने तकरीबन 270 बार प्रयास करा और उसके बाद ये पहला जीव का क्लोन बनाने में सफल हुए, जो कि एक भेड़ का क्लोन था जिसका नाम दिया गया डॉली। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि क्लोनिंग के माध्यम से हम अपने अंगों को बना पाएंगे। इससे होगा क्या, किसी इंसान का अगर बीमारीवश कोई अंग काम करना बंद कर देता है तो वहाँ पे हम इन अंगों का प्रत्यारोपण कर पाएंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पर जो है विशेष प्रकार के ऊतक भी निर्माण कर पाएंगे, जिससे अनुवांशिकी या असाध्य जो बीमारियां हैं उन्हें हम निजात पा सकेंगे, उनके लिए हम दवाइयाँ बना सकेंगे। आगे सबसे इम्पॉर्टेंट इसका क्या यूज़ है, जो हमारी संकटग्रस्त प्रजातियां हैं, जैसे कि हमारा गिद्ध है जो इस टाइम लुप्त होने के कगार पर है, ऐसी कोई प्रजाति जिसके एक या दो ही लोग बचे हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, हम क्लोनिंग के माध्यम से उनको संरक्षण दे पाएंगे। जैसा कि छत्तीसगढ़ के जंगली भैंसे के साथ हुआ था, वहाँ पर सिर्फ एक ही युगल बचा था, एक ही कपल बचा था, जिसमें से भी एक की मृत्यु हो गई, तो वहाँ पर हमने क्लोनिंग के माध्यम से उसे संरक्षण प्रदान करा था। यहाँ पर हम वनस्पतियों के भी क्लोन बना सकते हैं जिनके जो है औषधीय महत्व होते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि जो हमारे आयुर्वेद है वो सारा हमारा जड़ी बूटियों पे चलता है, तो जिन पौधों का मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं हम उन्हें फिर से क्लोन के माध्यम से बना सकते हैं। अब हम देखते हैं कि क्लोनिंग होती क्या है, क्लोनिंग की प्रोसेस क्या है। तो क्लोनिंग का अर्थ होता है वैज्ञानिकों द्वारा अलैंगिक तरीके से हमारे ही जैसा एक जीव से दूसरा जीव बनाया जा सकता है, जिसके जो अनुवांशिक गुण है, भौतिक गुण है और जैविक गुण है, वो जो उसका जन्मदाता है, जिसका वो सेल लेके बनाया गया है, उसके ही जैसे होंगे एज it is.
जैसा यहाँ पे हमने देखो, यहाँ पर आप फिगर के माध्यम से देख सकते हैं, यहाँ दो फिगर हमने लगाए हैं। अगर मैं ये कहूँ कि एक इनमें से क्लोन है तो आप यह देख के नहीं बता सकते कि कौन सा क्लोन है। ये इस तरीके से होता है कि आप खुद को देख रहे हैं मिरर के अंदर, बिल्कुल ऐसा ही लगेगा आप अगर क्लोन को देखेंगे। तो ये चीज़ आप लोगों को समझ में आई होगी कि कैसा होता है क्लोन, बिल्कुल हमारे ही जैसा दिखेगा, लेकिन ये किस विधि के द्वारा बनता है, किस तरीके से बनेगा, इसके बारे में जानते हैं। जो क्लोनिंग होती है वो तीन प्रकार से की जाती है। एक होती है जीन क्लोनिंग, दूसरी होती है हमारी प्रजनन क्लोनिंग और तीसरी हमारी होती है चिकित्सीय क्लोनिंग। अगर बात करें जीन क्लोनिंग की, तो इसमें हम करते क्या है कि एक डीएनए लेते हैं, उसमें से कोई भी एक जीन निकालते हैं और उसके मल्टीपल जीन्स बनाते हैं। ऐसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि जो हमारी बॉडी होती है, हमारी बॉडी में एक इंसुलिन जीन होता है। वो इंसुलिन जीन क्या करता है, इंसुलिन प्रोटीन बनाता है। ये इंसुलिन प्रोटीन हमारे ब्लड में जो ग्लूकोज होता है उसे एब्जॉर्ब करता है। अगर किसी रीज़न से इंसुलिन प्रोटीन नहीं बनता है या इंसुलिन जीन की कमी हो जाती है तो उसकी वजह से हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बहुत बढ़ जाती है और इस बीमारी को कहा जाता है डायबिटीज़। ये कहा जाता है कि इस इंसान को डायबिटीज़ है। उसकी जो दवाई मार्केट में उपलब्ध है वो बेसिकली है क्या, इंसुलिन ही दिया जाता है इंसान को। तो वो कैसे बनता है उस प्रक्रिया को जानते हैं। मान लीजिए ये हमने एक डीएनए लिया, एक इंसान का डीएनए लिया, इसमें ये वाला बीच का जो पोर्शन है यहाँ पर हमारा इंसुलिन जीन है। इस इंसुलिन जीन को हमने अलग कर लिया। ये देखिए यहाँ आपको दिख रहा होगा, हमने इसे काट के अलग कर लिया इंसुलिन जीन को। साथ ही साथ हमने एक होस्ट सेल लिया जो कि हमारा एक बैक्टीरियल सेल होता है, उसे लिया और यहाँ पर उसे मैं बीच में कट लगा के यहाँ जो हमने इंसुलिन जीन लिया था उसे यहाँ इस होस्ट सेल में इंसर्ट कर दिया। अब ये पूरा एक सेल बन गया, एक डीएनए का अणु बन गया। फिर इससे हमने ये प्लाज्मिड बनाया। अब ये प्लाज्मिड को हम करेंगे क्या, लैब में लेके जाएंगे। जैसे हमारी नॉर्मल सेल की डिवीज़न होती है माइटोसिस और मियोसिस के द्वारा, वैसे ही इस सेल की डिवीज़न होगी और बहुत सारे ऐसे सेल्स बन जाएंगे। ये होगा क्या एक्चुअली में, ये हमारा इंसुलिन जीन बना जो कि डायबिटीज़ की दवा है। ये चीज़ आपको समझ में आई कि किस तरीके से हमने जो है जीन क्लोनिंग करी। आगे देखते हैं जो हमारा प्रजनन क्लोनिंग होती है और चिकित्सीय क्लोनिंग होती है वो कैसे की जाती है। हमें जिस भी जीव का क्लोन बनाना है उसे हम यहाँ पर लेंगे। मान लीजिए हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है एक भेड़ का, इसकी जगह पे हम अगर इंसान का क्लोन बनाना चाहें तो हम इंसान को ले सकते हैं। अगर हम किसी पक्षी का क्लोन बनाना चाह रहे हैं तो पक्षी को ले सकते हैं। किसी वनस्पति का क्लोन बनाना चाह रहे हैं तो उसे ले सकते हैं। अब देखो इसमें करेंगे क्या, अगर ये मादा है इस मादा का हमने एक सेल लिया, ये सेल कौन सा सेल होगा? ये कायिक सेल होगा, ठीक है। हमारी जो बॉडी होती है, हमारी बॉडी में एक प्रजनन सेल होता है, प्रजनन कोशिका होती है, और दूसरी हमारी कायिक कोशिका होती है जिसे सोमेटिक सेल बोलते हैं। प्रजनन कोशिका में अंडाणु और शुक्राणु आते हैं, बाकी जो हमारी सारी सेल्स होती हैं वो कायिक कोशिका होती हैं, सोमेटिक सेल्स होती हैं। यहाँ से हमने कायिक कोशिका ली, इसका हमने डीएनए, डीएनए अलग कर लिया, सेल अलग कर दिया, डीएनए उससे सेपरेट कर लिया। अब देखो कायिक कोशिका में सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, कायिक कोशिका में जो गुणसूत्र होते हैं यानी कि जो क्रोमोसोम होते हैं वो 46 होते हैं। और वहीं अगर बात करते हैं हम प्रजनन कोशिका की, तो प्रजनन कोशिका के जो गुणसूत्र होते हैं वो होते हैं 23। यहाँ से हमने दूसरी एक भेड़ ली, उस भेड़ की हमने एक सेल लिया, प्रजनन सेल लिया इसका। इस प्रजनन सेल से हमने केंद्रक को निकाल दिया, क्योंकि हमें क्या चाहिए, पूरा का पूरा 46 पेयर्स चाहिए। तो हमने क्या करा, इसका केंद्रक निकाल दिया, क्योंकि इसमें तो सिर्फ 23 गुणसूत्र थे, 23 क्रोमोसोम थे। इसे निकाल के हमने इस सेल में ये डीएनए जो निकाला था इसे प्लेस कर दिया, यानी कि इसका संयोजन कर दिया। यहाँ हमें एक सेल मिल गया पूरा। अब इस सेल को क्या किया जाएगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इसकी डिवीज़न होगी। डिवीज़न के द्वारा ये क्या बन जाएगा, एक भ्रूण बन जाएगा। ये भ्रूण बना, इस भ्रूण को हमने किसी और मादा के अंदर स्थानांतरित कर दिया और 9 महीने बाद या जो भी इनका टाइम ड्यूरेशन होता है उस टाइम ड्यूरेशन बाद, अगर इंसानों की बात करें तो 9 महीने, और अगर भेड़ जानवर की बात करें तो जो भी उनका टाइम ड्यूरेशन होता है उसके बाद ये एक बच्चे को जन्म देगी। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमें अलग-अलग मादा लेनी पड़ेंगी, हम ऐसा भी कर सकते हैं कि इसी मादा का हमने कायिक सेल लिया, इसी का हमने जो है अंडाणु लिया और हमने एक आ, मतलब कि क्लोन तैयार कर लिया। यहाँ पे अलग-अलग लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर पुरुष की बात होती है तो वहाँ पर हम पुरुष के साथ एक फीमेल को लेना पड़ेगा, क्योंकि गर्भ धारण कौन करेगा, एक फीमेल करेगी। इतना आप लोगों को समझ आया कि प्रजनन के द्वारा किस तरीके से हम क्लोन तैयार कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं चिकित्सीय क्लोनिंग की। तो चिकित्सीय क्लोनिंग में क्या होता है कि यहाँ तक की जो प्रोसेस है वो एज इट इज़ रहेगी जैसे कि प्रजनन क्लोनिंग में होती है। अब उसके बाद क्या किया जाएगा, इस एम्ब्रियो को ले जाया जाएगा एक प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में ले जाके इसे रखा जाएगा और जो इसमें सेल्स हैं उन सेल्स को देखा जाएगा कौन सा सेल्स कौन सा बॉडी का पार्ट बनाता है। यहाँ पर हम अपने अलग-अलग पार्ट्स को डेवलप कर पाएंगे। तो ये है हमारी चिकित्सीय क्लोनिंग। इतना आप लोगों को समझ आया होगा। अब देखो हमने जो अब तक देखा वो देखा कि अब तक हो क्या रहा है। अभी हाल ही की अगर हम बात करें तो चाइना में एक शोधकर्ताओं ने पहले रीसेस बंदर का क्लोन तैयार करा है जिसका नाम उन्होंने रखा है रेट्रो।
अब ये बंदर, आप जानते ही हैं, हम ये कहा जाता है कि हमारे जो पूर्वज थे वो बंदर ही थे। तो बंदर की ये जो प्रजाति है ये अनुवांशिक तौर पे इंसानों जैसी ही होती है। तो कोई भी अगर बीमारी हुई, उसकी दवाइयाँ जब बनती हैं तो इन बंदरों पर रिसर्च किया जाता है, इन बंदरों को वो दवाई लगाई जाती है और ये देखा जाता है कि इन पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, कोई साइड इफेक्ट तो नहीं आ रहा, ये बंदर जो है ठीक हो रहा है या नहीं, हम इसे इंसान को दे सकते हैं या नहीं। तो ये एक बहुत बड़ी ही उपलब्धि है साइंस के क्षेत्र में। अब हमने बात कर ली पूरे वैश्विक स्तर पर कि कहाँ पर पहला क्लोन बना, अभी हाल ही में क्या हो रहा है। अब हम बात करते हैं भारत की कि भारत में अब तक कौन-कौन से क्लोन बने हैं। भारत की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले भारत में हमें ये पता होना चाहिए कि क्लोन कौन-कौन से संस्थान द्वारा बनाया जाता है। तो नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट और central institute of research of women, इन दो इंस्टीट्यूट द्वारा जो है क्लोन बनाए जाते हैं। सबसे पहले एन डी आर आई यानी कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट ने स्टार्ट करा क्लोन बनाना। 2007 से इन्होंने प्रोसेस स्टार्ट करी और जाते बनते बनते 2009 में ये पहला क्लोन बना पाए, एक भैंस का क्लोन जिसका नाम इन्होंने रखा गरिमा। उसके बाद इन्होंने क्या करा, 2012 में एक पश्मीना बकरी का क्लोन बनाया। एनडीआरआई ने, जो हमारी शेर कश्मीर का विश्वविद्यालय है, शेर कश्मीर नाम से एक विश्वविद्यालय है, उसके साथ मिलकर पश्मीना बकरी का एक क्लोन बनाया जिसे नाम दिया गया नूरी। अब ये जो क्लोन है इससे हुआ क्या, आप सभी जानते हैं पश्मीना जो वूल है, पश्मीना के जो शॉल्स मिलते हैं कितने कॉस्टली होते हैं, तो इससे हम अपनी इकोनॉमी को ग्रोथ कर पाए, इसलिए यहाँ पर इस बकरी का क्लोन बनाया गया। आगे 2014 में छत्तीसगढ़ के जंगली भैंसे का मादा क्लोन दीपाशा बनाया गया, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि छत्तीसगढ़ के जंगलों में जो जंगली भैंसे रहते थे उनका सिर्फ एक ही युगल पेयर बचा था, एक नर और एक मादा, जिसमें नर की मृत्यु हो गई थी और जो मादा थी वो प्रेग्नेंट थी। तो वहाँ पर ये पता लगाया गया कि उसका जो भ्रूण है वो मेल है या फीमेल है। पता चला कि वो मेल है, तो वहाँ फिर हमने एक मादा का क्लोन बनाया ताकि इस प्रजाति को आगे संरक्षित रखा जा सके। आगे चलकर 2015 में नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट ने अपूर्वा और स्वरूपा नाम के दो क्लोन बनाए। ये जो भैंस का क्लोन है इसकी जो दूध देने की क्षमता है बहुत ही ज़्यादा है, तकरीबन ये एक दिन में 25 लीटर के करीब दूध देती है। अभी हाल ही की अगर बात करें तो 2023 में गिर गाय का क्लोन बनाया गया है, क्योंकि ये जो है हमारी एक स्वदेशी प्रजाति है जो दूध के उत्पादन में बहुत अच्छी है। ये गुजरात की मूल नस्ल है। अब देखो इसका नाम रखा गया है गंगा। ये जो आप इमेजेस देख रहे हैं ये है हमारा नूरी भेड़ की इमेज।
ये हमारी गिर गाय का जो गंगा क्लोन बना है उसकी इमेज है। ऊपर जो ये आप इमेज देख रहे हैं ये सबसे पहला जो हमारा क्लोन बना था गरिमा, उसकी इमेज है। गरिमा ने आगे चल के बच्चे भी दिए जो करिश्मा और महिमा के नाम से जाने जाते हैं, वो भी एक क्लोन ही हैं। अब देखिए ये सब चीज़ें हमने जानी। अब ये देखते हैं कि इनको बनाने के पीछे भारत का क्या लक्ष्य था, किस उद्देश्य से इसे बनाया गया, कि इससे क्या फ़ायदा हो। तो देखो भारत ने जो ये बनाया वो किस लिए बनाया कि गुणवत्ता जो हमारी पशुधन है उसकी गुणवत्ता में सुधार किया जा सके और साथ ही साथ जो है हमारा दूध उत्पादन को बढ़ाया जा सके। यहाँ पर आपने देखा गुणवत्ता में सुधार करने के लिए क्या किया गया है कि कुछ नर जो हैं उनके क्लोन बनाए गए हैं, नर भैंसों के क्लोन बनाए गए हैं Central Institute for Research of Buffalo के द्वारा। उससे होगा क्या कि वहाँ के उनके शुक्राणु लेके हम अपनी जो नॉर्मल यहाँ की प्रजातियाँ हैं, नस्ल हैं भैंसों की, उनमें उनका निक्षेपण कर सके, जिससे क्या होगा उनकी जो आगे की नस्ल है हो सकता है थोड़ा और अच्छी नस्ल बन जाए। अब देखिए यहाँ पे दूसरा बोल रहा है कि व्यावसायिक महत्व के लिए वस्तुओं का उत्पादन को बढ़ाना। जैसे कि हमने आपको बताया कि एक नूरी बकरी का क्लोन बना है, उससे क्या होगा पश्मीना वूल बनेगी और वहाँ से हमारा व्यावसायिक महत्व की वस्तु बढ़ पाएगी। आगे देखिए दूसरा कह रहा है विलुप्त हो रही प्रजातियों को बचाने की कोशिश करना। जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि भैंसे का क्लोन या फिर हम किसी भी जो संकटग्रस्त प्रजाति हैं उनका क्लोन बना के उनका संरक्षण कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इतना सब कुछ हमने समझ लिया। अब ये जानते हैं कि मानव का क्लोन हम क्यों नहीं बना रहे हैं, इसके पीछे क्या रीजन है। इसके पीछे बहुत से इथिकल इश्यूज हैं। जैसे अगर मैं आपको कहूँ कि आप अपनी क्लास में बैठे हैं, अपनी क्लास कर रहे हैं, आपके क्लोन ने जाके जीटीबी नगर पे एक्सीडेंट कर दिया और आके पुलिस ने आपको पकड़ लिया, तो ये क्या है, आपके साथ तो गलत हुआ ना, तो ये एक इथिकल इशू है। साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कि जो मानव का क्लोन बनेगा उसकी राजनीतिक और कानूनी पहचान क्या होगी, क्या वह मानव कहलाएगा? मान लो कि मेरा ही क्लोन बनता है तो मेरे फैमिली वाले उसे क्या बोलेंगे, मेरी बेटी या मेरी बहन, किस क्या उसकी पहचान होगी? अगर ये सारे इश्यूज़ हैं, तो एक इशू और है यहाँ पर कि जो आजकल की आप देख रहे हैं, आजकल की जनरेशन शादी ब्याह से थोड़ा दूर जा रही है, वो अकेले रहने में बिलीव करती है। एक लड़की ने तो आई थिंक गुजरात की एक लड़की थी जिसने अपने आप से ही शादी कर ली। तो इस जनरेशन के सामने अगर ऐसा कुछ आ जाता है कि वो अपने ही द्वारा अलैंगिक विधि से अकेले ही रह के क्लोन से अपनी संतान पैदा कर सकते हैं, तो ये जो परिवार रूपी हमारी संस्था है इस पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। और साथ ही साथ अगर हम एक चीज़ और देखें कि ऐसा भी हो सकता है कि लोग जो है क्लोन का उपयोग एक चिकित्सीय संसाधन के तौर पे करने लगे। मान लो एक एग्जांपल देके मैं आपको समझाती हूँ। मान लेते हैं कि कोई एक इंसान है जिसे ये पता लगता है कि उसे हार्ट से रिलेटेड कोई डिजीज़ हुई है और वो तकरीबन आठ से दस साल बाद उसका हार्ट फेल होने के चांसेस नब्बे प्रतिशत हैं। तो वो क्या करेगा, कहेगा मेरा एक बॉडी का सेल लो, मेरा क्लोन बनाओ। वो क्लोन बनवाएगा, उसको पाल पोस के बड़ा करेगा, जब वो दस बारह साल का हो जाएगा, जब उसे लग, उसके हार्ट की ज़रूरत होगी तो क्या करेगा, उससे हार्ट लेके अपने अंदर प्रत्यारोपित करा लेगा। इस तरीके से क्लोन जो है चिकित्सीय संसाधन के तौर पे भी यूज़ हो सकता है। तो इन सभी इश्यूज़ के कारण जो है अभी तक मानव क्लोनिंग पे प्रतिबंध लगाया हुआ है। तो इसके पे किस किन किन संस्थाओं द्वारा प्रतिबंध लगाया गया? देखो, यूनेस्को की मानव जीनोम और मानव अधिकारों पर सार्वभौमिक घोषणा हुई थी 1997 में। इसमें इन्होंने कहा था कि ऐसे प्रयास जो मानवीय गरिमा के विपरीत हैं, जैसे कि मानवों की प्रजनन क्लोनिंग, इसकी अनुमति नहीं दी जाएगी। और यह कि मानव जीनोम पर हस्तक्षेप केवल निवारक और नैदानिक या चिकित्सीय उद्देश्यों के लिए और संबंधित व्यक्तियों को सूचित करके ही किया जाएगा। अब दूसरा जो इन्होंने दिया, यूनेस्को की जैव नैतिक और मानवाधिकार पर सार्वभौमिक घोषणा इन्होंने करी 2005 में। इसमें कहा गया कि मानव से जुड़े किसी भी वैज्ञानिक अनुसंधान में मानव गरिमा, मानवाधिकार और मूल स्वतंत्रता का पूरी तरीके से सम्मान किया चा-, जाना चाहिए। और यह भी कहा कि व्यक्ति के हितों और कल्याण को विज्ञान या समाज के एकमात्र हितों से ऊपर प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। इसका मतलब क्या है यहाँ पे समझिए कि विज्ञान को प्राथमिकता नहीं दी जाएगी, मानव की जो गरिमा है उसे हम प्राथमिकता दे रहे हैं। तीसरा जो है, international society for stem cell research ने कुछ दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसे वर्ष 2021 में stem cells रिसर्च और क्लिनिकल ट्रांसलेशन के लिए जारी किया गया, जो मानव भ्रूण, stem cells, ऑर्गेनाइज्ड और अन्य मॉडलों से जुड़े नैतिक और उत्तरदायी स्टेम सेल रिसर्च के संचालन के लिए विस्तृत अनुशंसाएं प्रदान करता है। तो देखिए, हमने ये जान लिया कि मानव क्लोन हम क्यों नहीं बना रहे हैं, क्या इसके पीछे रीज़न है, क्लोन कैसे बनता है, ये सारी प्रक्रिया हमने यहाँ पे जानी। अब इससे रिलेटेड अब अभ्यास प्रश्न का समय है। क्लोनिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन हमारा कहता है यह लैंगिक प्रजनन की एक प्रक्रिया है। दूसरा कथन कहता है मानव क्लोनिंग का कायिक कोशिकाओं द्वारा की जाती है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या ना तो एक ना ही दो। आप इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।